नमस्कार, आप देख रहे हैं kashish news और आपके साथ मैं हूं दीपक शर्मा। Budget तो सरकार की नियमित सालाना औपचारिकता होती है, लेकिन चुनाव से पहले आपको बता दें कि सरकार का पिटारा खुलता है ताकि चुनाव में जनता का मन मोह कर सत्ता में वापसी का रास्ता सुनिश्चित हो। मोदी सरकार के दूसरे कार्यकाल का अंतिम Budget अंतरिम Budget रहा, जिसमें वित्त मंत्री nirmalasitharaman के भाषण का अधिकांश समय अब तक क्या किया उसे याद दिलाने में गया और बाकी के समय में स्वर्णिम भविष्य की कल्पना साकार करने को लेकर भावी योजना की रंगीन तस्वीर प्रस्तुत करने में। विपक्ष के हिसाब से दावों वादों के बीच जनता को ठगने वाला Budget तो सत्ता पक्ष के लिए अमृत काल के सुदृढ़ भारत का सपना साकार करने वाला Budget है। क्या वाकई? सवाल हम पूछेंगे, पर पहले एक झलक Budget के महत्वपूर्ण अंश पर। महिलाओं के लिए बड़ा ऐलान,
It has been decided to enhance the target for Lakhpati Didi from 2 crores to 3 crores.
Income tax बकायेदारों को राहत,
I propose to withdraw such outstanding direct tax demands up to 25,000 rupees pertaining to the period up to financial year 2009-10.
घटाया गया कॉरपोरेट टैक्स,
The need of the hour was to give hope to the people, to attract investments, and to build support for the much needed reforms.
2 करोड़ लोगों को मिलेगा घर,
Our government will launch a scheme to help deserving sections of the middle class to buy or build their own houses.
विकास को रफ्तार या वोट पर नजर। तो हम सवाल तो पूछेंगे और हमारे सवालों का जवाब देने के लिए स्टूडियो में कुछ मेहमान मौजूद हैं, उनसे आपका परिचय करा दें। हमारे साथ आरजेडी से डॉक्टर उर्मिला ठाकुर हैं, बीजेपी से प्रोफेसर सुहेली मेहता हैं और कांग्रेस से premchandramishra हैं। इन तीनों की प्रतिक्रिया लेंगे। सबसे पहला सवाल तो यही कि सरकार ने जो अंतरिम Budget पेश किया है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सामने आए और इस Budget को सुदृढ़ भारत का सपना साकार करने वाला Budget बताया है। चलिए प्रेमचंद्र जी आपसे शुरू करते हैं, किस तरह से इस Budget को देखेंगे?
देखिए, इस Budget में अगर आप लोग भी ठीक से इसको अध्ययन कर लें तो पाएंगे कि समाज के किसी वर्ग के लिए कुछ भी नहीं प्रावधान है। किसी भी Budget में दो चीज़ों का होना बड़ा आवश्यक होता है। पिछले साल Budget में आपने क्या-क्या वादे किए उसका कोई ब्यौरा नहीं है। अगले साल के लिए आपका क्या विजन है उसकी कोई चर्चा नहीं। आप भाषण में तो बढ़िया बढ़िया पॉइंट सब रखे हैं, शब्दों की कलाबाजी है, और एक तरह से देखिए जो इन लोगों का तरीका होता है, बढ़िया बढ़िया शब्दों के जाल में जुमलेबाजी करो। आखिर सवाल है कि आपके Budget पर, जो कि एक अंतरिम Budget है, कुछ महीने के बाद ये फुल फ्लेजेड Budget लाने के प्रयास करेंगे। एक तो अंतरिम Budget है, उसमें भी जो आपका विजन होना चाहिए वो स्पष्ट नहीं है। आप कहते हैं कि महिलाओं के लिए है, किसानों के लिए है, युवकों के लिए है, गरीबों के लिए है। मैं यही तो पूछना चाह रहा हूँ, इन वर्गों के लिए आखिर इसमें है क्या? आप बताइए। आपने अपने भाषण में एक शब्द निर्मला जी ने इस बारे में नहीं कहा, सिर्फ अपने प्रशंसा की, अपनी पीठ थपथपाई। तो अगर अपने ही सरकार का गुणगान करना है, स्वाभाविक है बीजेपी के नेता आप करेंगे, लेकिन आम जनता के लिए इसमें क्या है वो आपने नहीं बताया। आप जहां कह रहे हैं कि हम गरीबों के लिए इतना काम कर रहे हैं, करना चाहते हैं, तो मनरेगा का 100 दिन का जो आप काम देते हैं उसको घटा के क्यों 15 कर दिया है? Budget का भी एलोकेशन जो किया है उस समय पर उसका भुगतान नहीं होता है, कोई काम तो होता नहीं। गरीबों को तो मनरेगा से ही फायदा होगा रोजगार के लिए। इस पूरे Budget में आपके भाषण के अलावा कहीं भी इस बात का प्रोविजन नहीं दिखता है कि रोजगार सृजन के लिए आप क्या करने जा रहे हैं। कहीं भी यह नहीं दिखता है कि महंगाई को कम करने के लिए कौन से काम किए। जो सरकार एसेंशियल कमोडिटीज खाद्यान्न पदार्थों पर जीएसटी को बढ़ा के 18% कर दिया, तो महंगाई किससे कम होगी कि बढ़ेगी? आप किसको छलावा दे रहे हैं?
चलिए, तो प्रेमचंद्र जी मान रहे हैं कि ये Budget छलावा है, शब्दों की बाजीगरी है।
जीएसटी को घटा देते तो समझते बात कि ठीक है।
आ, सुहेली जी, आप किस तरह से देख रही हैं?
हम इस Budget को युवाओं के लिए, महिलाओं के लिए, गरीबों के लिए, किसानों के लिए, बल्कि पूरे देश की एक अरब चालीस करोड़ जनता के लिए ये Budget है। देश के समावी समावेशी विकास का ये Budget है। भारत को दो हज़ार सैंतालीस तक विकसित भारत होने का ये एक रोड मैप है। हम इस Budget को इसी तरह देखते हैं। अब जो विरोधी हैं वो तो विरोध करेंगे, लेकिन जहाँ तक बात है कि अभी प्रेम प्रेम जी ने ये कहा कि ये गरीबों के लिए कैसे है, रोजगार के लिए कैसे है, तो आखिर इंफ्रास्ट्रक्चर में जो Budget पेश किया गया इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए, आयुष्मान भारत को जो जोड़ा गया कि और ज़्यादा इसका दायरा बढ़ाया जाएगा, जो लखपति दीदी की बात कही गई, आयुष्मान योजना के तहत आंगनबाड़ी और आशा कार्यकर्ता को जो जोड़ा जाएगा उसकी बात कही गई, किसान किसान के लिए बीमा योजना की बात कही गई। आखिर यही तो गरीबों और कमजोरों का Budget है जो मजबूत करने के लिए है। दरअसल कांग्रेस की सरकार कभी गरीबों को मजबूत नहीं होने देना चाहती है, इसलिए इस तरह की बात करती है। आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में जो ये देश, आपने कहा शुरू में ही एंकरिंग में कि ये एक चुनावी Budget है। तो जब चुनावी ही Budget ये होता और एक तरफ आपने कहा कि ज़्यादा समय जो है वित्त मंत्री जी ने पिछले समय में जो होने वाला काम है, हो गया है वो काम, उसकी चर्चा उन्होंने की, तो निश्चित रूप से हमारा Budget जो पेश होता है वो चुनावी नहीं होता है। इसलिए पहले भी जो विकास हुआ है देश में उसकी चर्चा की गई कि हमारे देश में इतने विकास हुए हैं। आयुष्मान योजना के तहत पाँच लाख रुपए जो है वो गरीबों के लिए, गरीबों को स्वस्थ रहने के लिए दिया गया। जो मकान बने प्रधानमंत्री आवास योजना में उतने, उसमें चार करोड़ लोगों को फायदा पहुंचाया गया और आगे पहुंचाने की बात है और तेजी से पहुंचाने की बात है। बल्कि मिडिल क्लास के लिए जो सस्ते दर पर जो घर बनाने की बात है वो भी है इसमें। तो आखिर यही तो Budget होता है। तो जब तक हम, जब हम यही सोचेंगे कि ये चुनावी Budget है, तो पिछला जो देश का विकास हुआ ये दस सालों में जिस तरह से देश हमारा विश्व स्तर पर, विश्व की जो अर्थव्यवस्था है उसमें पांचवें पायदान पे हमारा देश चला गया और अगले इस Budget से जो एक विजन दिखता है उसमें अगले पाँच से दस साल में हमारा देश तीसरे पायदान पर पहुंचने की बात कही गई है। तो यही तो Budget है कि हम देश में कैसे विकास करेंगे और ये विजनरी Budget है, इसलिए इस पर किसी को कहने का कोई मतलब नहीं होता है।
चलिए, विजन वाला Budget है सुहेली जी मान रहे हैं जी। चलिए
हमारा Budget देश के एक अरब चालीस करोड़ जनता के लिए है, न कि ऐसे ही बस लोक लुभावना है।
चलिए उर्मिला ठाकुर जी की भी प्रतिक्रिया ले लेते हैं। उर्मिला जी, आप इस Budget को किस तरह से देख रहे हैं? कांग्रेस नेता तो कह रहे हैं सिर्फ शब्दों का बाजीगरी, शब्दों की बाजीगरी दिखाई गई, जबकि सुहेली जी ये मान रही हैं कि भविष्य में एक बेहतर भारत हो, उसकी नींव को और मजबूत किया जा रहा है।
देखिए, ये Budget जो है, ये इनका कहना हुआ कि नहीं ये Budget जो है भारत की नींव मजबूत हो। मैं कहना चाहती हूँ कि ये कहे थे कि पंद्रह लाख रुपया हर भारतीयों को खाते पर चल जाएगा, लेकिन आज का, क्या जरूरत आन पड़ी कि पंद्रह लाख तो मिला नहीं, लेकिन पंद्रह लाख करोड़ का कारपोरेट को आपने टैक्स माफ करने का काम किया। आपने सिर्फ कारपोरेट के, के लिए ये देश, सिर्फ कारपोरेट का ये देश है। आपने उन महंगाई जो अभी आप के राजपाट आने के बाद महंगाई का दर जो है पाँच परसेंट चला गया है। आप कहते हैं जी जीडीपी ग्रोथ रेट बढ़ रहा है और वो जो है थ्री पॉइंट फोर ही है, तो आप किसकी बढ़ने की बात करते हैं? आप कहते हैं एजुकेशन का मात्र थ्री पॉइंट एट खर्च है, जबकि आप अगर चाहते हैं तो एजुकेशन को फ्री कर दीजिए, सबको शिक्षा मिलेगा। और जब शिक्षित लोग हो जाएंगे तो आपको जो चावल और गेहूं दे करके आप जो है दिखा रहे हैं कि हम फ्री में दे रहे हैं, जब भी कोई लोग देश का मांग करने की बात करती है, अपने पैर पर खड़ा होना जिस चाहिए, जिसको हैंड में काम होना चाहिए, कहते हैं युवा के लिए क्या आप दो करोड़ युवाओं का योदा वादा नहीं किए थे? क्या आपने उसमें से कितने युवाओं को आपने रोजगार देने का काम किया, नौकरी देने का काम किया। अभी तक में आप चौदह से लेकर के और चौबीस के बीच में आपने छह छह सौ प्राइवेटाइजेशन करने का काम किया। आपने कारपोरेट के लिए सिर्फ प्रधानमंत्री हैं, आम आवाम गरीब गुरुआ। जहां तक आपने महिला की बात की है तो यही सीता निर्मला जी हैं जिन्होंने इससे पहले वाले Budget में महिलाओं को, भारत की माता को, चाहे वो लिपस्टिक हो, चाहे वह बिंदी हो, सिंदूर हो, काजल हो, सारे चीज़ों पर आपने जीएसटी लगाने का काम किया। आवश्यक आवश्यकता की चीज़ों को, चाहे वो आटा हो, चावल हो, दाल हो, सरसों का तेल हो, जो गरीब गुरबा के लिए है, वो आपने कुछ नहीं किया। सारे चीज़ों को आपने महंगाई चरम पर ले गए। यही सरकार है, जब यूपीए गवर्नमेंट की सरकार थी, मनरेगा मजदूर को जो वर्क दिया गया था, आपने उसमें कटौती करने का काम किए। बिहार को, खास करके बिहार को छह लाख प्रत्येक साल इंदिरा आवास आता था, आपने उसको चार पर लाने का काम किया और आपने किया ही नहीं। आप काम तो करते नहीं है, सिर्फ वादाओं की बौछार करते हैं, तो वादा के बौछार से नहीं होगा। आप कहते हैं रोड चमकाने का काम किया, रोड आप चमकाने का काम किए। आदरणीय यूपीए सेकेंड के गवर्नमेंट में जब बने थे रघुवंश प्रसाद सिंह ग्रामीण विकास मंत्री, तब Budget मांगते थे बोरा में तो मिलता, मांगते थे बोरा में तो बक्कू भर के मिलता था। आपने सहायता विशेष राज्य का दर्जा कहने का काम किया, हम देंगे, विशेष पैकेज बिहार को देंगे, कितना दूं, अस्सी हजार करोड़ दूं कि आपको जो है पचहत्तर हजार करोड़ दूं, चलो सवा सौ करोड़ देंगे, दिया कुछ नहीं आपने। बिहार के लोग आपको चालीस में से उनचालीस सीट देने का काम किया, आपने बिहार के लिए क्या दिया? आप कहते हैं रेलवे का हम इतना जो है चालीस जो है हजार जो है चालीस जो है हम ट्रेन देने का काम करेंगे सिर्फ बिहार को। आपने बिहार में, बिहार के लोग सुरक्षित कैसे रहेंगे उस ट्रेन में? जो यात्री है उसके लिए आपने क्या सुविधा मुहैया करने का काम किया?
चलिए, तो उर्मिला जी आप ये मान रही हैं कि इसमें घोषणाएं जी जी।
आपने एरोप्लेन का इतना किया। और एक चीज, एक चीज और मैं बोलना चाहती हूँ, आप कहें कि साठ किलोमीटर की दूरी पर जो है टोल टैक्स लगेगा, फिर साठ पर से आप चालीस किलोमीटर की दूरी पर आ गए और आज सत्ताईस किलोमीटर, हर सत्ताईस किलोमीटर की दूरी पर लोगों को जो है टोल टैक्स लग रहा है। तो आप तो सिर्फ कंपनी के हवाले कर दिया, प्राइवेटाइजेशन कर दिया, बिरला टाटा डालमिया बजाज मोदी गोयनका अडानी अंबानी के हवाले पूरे देश को कर दिया। आपको तो जनरल आम आवाम लोगों की वोट और आम आवाम लोगों की आवश्यक आवश्यकता पर आपको तो ध्यान ही नहीं है, मात्र चंद चुने हुए लोगों के ऊपर ध्यान है।
चलिए, उस पर ध्यान नहीं दिया, यानी कि साफ तौर पर चुनाव में नुकसान, ये विपक्षी खेमा का मानना है। तो विपक्षी खेमे को शायद इस Budget से खुशी होगी कि अगर वाकई में कुछ नहीं है तो चुनाव में इसका खामियाजा भुगतना पड़ सकता है, क्योंकि चुनाव नजदीक है। प्रेमचंद्र जी के पास फिर से चलेंगे और उन्होंने अपनी बातों में कहा था कि सरकार ने, वित्त मंत्री ने सिर्फ अपनी पीठ थपथपाने का काम किया है। तो प्रेमचंद्र जी, छोटा सा सवाल यह है, कोई सियासी मंच नहीं है, संसद है और वहां कांग्रेस के कई प्रखर और अनुभवी नेता हैं जो एक गलत बयानी पर सौ सवाल खड़े करने के लिए वहां मौजूद थे। तो जो बातें कही गई है, अगर पीठ थपथपा रही है सरकार तो कुछ करने के बाद ही ना।
अगर कुछ किया होता सरकार ने, सरकार अपना ये ब्यौरा देती ना।
जी।
क्या वादा था? सौ स्मार्ट सिटी बनाएंगे, क्या उसमें से एक भी स्मार्ट सिटी बना? वादा था किसानों की आमदनी दुगुना कर देंगे, क्या आमदनी बढ़ी? आमदनी अगर दुगुना बढ़ी होती तो इस देश में इकतीस किसान रोज आत्महत्या करने पर मजबूर नहीं होते। आप क्या, क्या लोगों को सब्जबाग में घुमा रहे हैं शब्दों के जाल में?
हम्म,
आपने वादा किया था किसानों को एमएसपी की कीमत भी बढ़ाएंगे, बढ़ा नहीं बढ़ा। सबसे बुरी अवस्था में तो इस देश का किसान है जो आत्महत्या करने पर आज भी मजबूर है। तो आप ब्यौरा न देकर सिर्फ ये करेंगे वो करेंगे, अरे कब करेंगे? आपकी सरकार दो चार महीने की मेहमान है। आप सैंतालीस में कह रहे हैं कि रोड मैप हम सैंतालीस में दिखेगा, तो 1947 में आप रहेंगे जब आप दिखाएंगे रोड मैप। आप अभी हैं, आपने क्या किया पिछले एक साल में, अपने Budget प्रावधानों को कितना इंप्लीमेंट किया, मैं तो ये जानना चाहता हूँ। तो अगर आपने किए हुए कार्यों का ब्यौरा नहीं दिया और आगे का विजन नहीं बताया, सिर्फ लोगों को भ्रम में रखना कि सैंतालीस में दिखेगा, ये क्या है? ये लोगों को छलने के सिवा और क्या है? मैं समझता हूँ कि इस तरह की बातों से आम जनता को आप ज़्यादा भ्रमित नहीं कर सकते। एग्रीकल्चर का ग्रोथ रेट घटा है, शिक्षा का Budget आपने घटा दिया है, जब आप रक्षा का Budget आपने घटा दिया है, आप, आप आम लोगों को टैक्स में रिबेट नहीं दे रहे हैं, आम लोगों के लिए वही टैक्स रहेगा।
हम्म,
बड़ा जोर से कहा निर्मला जी ने, इनकम टैक्स स्लैब में कोई परिवर्तन नहीं होगा।
जी।
वेरी गुड। तो फिर आपने कारपोरेट सेक्टर के लिए टैक्स में कमी क्यों कर दी? तो आप पूंजीपतियों की ये सरकार है, पूंजीपतियों के हितों की बात आप करते रहे हैं, लेकिन आपने गरीबों के लिए कुछ नहीं किया। आप मिडिल क्लास के लिए, लोअर मिडिल क्लास के लिए कुछ नहीं किया, इस Budget में भी नहीं, पहले भी नहीं। मेरा तो वही सवाल है कि आपको ये बताना पड़ेगा।
चलिए, तो इस Budget में भी नहीं, पहले भी नहीं। सुहेली जी, क्या बताएंगे आप विपक्ष को भी और जनता को भी? बड़ी दुविधा वाली स्थिति है।
बारह करोड़ किसानों को सरकारी मदद मिला है, किसान सम्मान निधि योजना के तहत डायरेक्ट उनके खाते में पैसे गए हैं।
हम्म,
ये प्रेमचंद जी को नहीं पता चलेगा, इसलिए कि इनकी सरकार में राजीव, स्वर्गीय राजीव गांधी जी स्वयं कहते थे कि एक रुपया जब केंद्र से चलता है तो नीचे वाले जहां जाना है वहां पर पंद्रह पैसा आता है। लेकिन हमारी सरकार में ये नहीं हुआ। हमारी सरकार में जन धन योजना के तहत सभी के खाते खुले और केंद्र सरकार से जो भी पैसे आते हैं, जिस योजना के तहत आते हैं, उनके खाते में पहुंचते हैं। शिक्षा का Budget जब कह रहे हैं कि घट गया तो तीन सौ नया यूनिवर्सिटी बन गया ये हमारी सरकार में। देखिए, दस साल ट्रांसफॉर्मेशन का समय रहा देश का, और जिस गति से हमारा देश बढ़ा, बीसवें पायदान से ऊपर आकर और अर्थव्यवस्था के मामले में पांचवें पायदान पर पहुंचा है।
हम्म।
शिक्षा के मामले में हो, अभी कह रहे हैं कि इंदिरा गांधी आवास योजना, अभी कह रही थी उर्मिला जी, प्रधानमंत्री आवास योजना क्या है? सिर्फ इंदिरा ही गांधी जी के नाम से ये योजना चलेगी। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत जो चार करोड़ घर का निर्माण हो गया है, जिसमें पचहत्तर प्रतिशत महिलाओं के नाम से रजिस्ट्री है, तो क्या महिलाएं मालकिन हुई तो वो मालकिन नहीं हुई? वो देश का विकास नहीं हुआ?
चलिए, तो काफी कुछ है गिनाने के लिए बीजेपी खेमे के पास।
तो
प्रेमचंद्र जी, बीच में आप कुछ कहना चाह रहे हैं?
मैं ये जानना चाह रहा हूँ, आंकड़ेबाजी के खेल में आम जनता को मत उलझाइए।
जी।
सरकार को ये बताना चाहिए था ना कि आपने कौन से Budget प्रावधान को पिछले साल जो किया था उसको पूरा किया, आपने कुछ किया ही नहीं, तो आप बताएंगे क्या? तो अभी भी आप यही बोल रहे हैं हम ये करेंगे वो करेंगे। 1947, दो हज़ार सैंतालीस में आप कहेंगे इसका आपको रोड मैप नजर आएगा। आप सरकार में आज हैं, दो चार महीने के बाद पार्लियामेंट का चुनाव होगा, आप जाने वाले हैं, आप सैंतालीस तक कौन आपको पूछेगा भाई? और आप बताने की हालत में रहेंगे? आपको पिछले नौ दस वर्षों का ब्यौरा दे देते कम से कम, पिछले साल का अगर आप नहीं दे रहे हैं तो
तो वही तो
नहीं नहीं, तो
ऐसे नहीं चलता है।
ब्यौरा दिया गया जो आपने कहा कि
सुहेली जी वही तो गिना रहे हैं।
आप इस देश की जनता को ठग रहे हैं।
पीठ थपथपाया जा रहा है, वही ब्यौरा दिया गया है जो आपने कहा कि पीठ थपथपाया जा रहा है।
नहीं नहीं नहीं, हाँ यही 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 तो नहीं नहीं नहीं, अरे अरे सुनिए ना, अगर आपने अगर आपने ब्यौरा दिया, सुनिए ना, आ, आप भी आप भी आप भी चीजों को समझिए, आप भी चीजों को समझिए, आप आ, आप भी चीजों को समझिए।
और चीजों को समझिए, चीजों को समझिए ना, चीजों को समझिए ना। इंफ्रास्ट्रक्चर में, इंफ्रास्ट्रक्चर में भगवान जी आके थोड़े ही काम करेंगे, उसमें गरीब युवा ही, उसमें गरीब और युवा किसान ही उसमें काम करेंगे।
नहीं नहीं नहीं, ऐसे ऐसे लगातार बोलते रहेंगे, लगातार बोलिए मत, लगातार मत बोलिए, मेरे सवालों का जवाब दीजिए।
सड़कों का निर्माण होगा तो उसमें रोजगार ही मिलेगा। कैसे नहीं बोलेंगे? आप गलत बयानी करेंगे तो हम नहीं ना सुन लेंगे।
आपने कहा था नहीं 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 नहीं, क्यों नहीं सुनेंगे?
आखिर धार्मिक पर्यटन क्षेत्र का जो विकास किया जाएगा तो उसमें लोगों का रोजगार ही ना बढ़ेगा कि कहाँ जाएगा रोजगार?
नहीं नहीं, जब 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 आपकी जब आपकी बाड़ी आएगी, जब आपकी बाड़ी आएगी तो बोलिए।
रोजगार क्या सिर्फ नौकरी होती है?
नहीं, सुहेली जी तो
मेरा मेरा सवाल सुनिए, मेरा
हम तो
लगातार गिना रही हैं प्रेमचंद्र जी,
सवाल वही आज भी कायम है।
हम तो अपनी
आप
आप
उपलब्धि बता रहे हैं, आप ही कह रहे हैं कि पीठ थपथपा रहे हैं और
सुनिए ना, नहीं नहीं नहीं,
चलिए एक बार सुन लेते
आप कह रहे हैं कि
अरे मैं
हैं प्रेमचंद्र
उपलब्धि बताया
मैं मैं
जी की। जी
नहीं इन लोगों ने।
मैं तो पूछ रहा हूं,
प्रेमचंद्र जी। जी।
मैं मैंने तो यही पूछा ना, शिक्षा का Budget 4.55 से घटकर वन थ्री पॉइंट टू हो गया, ये घटा है कि बढ़ा है?
तो साक्षरता दर कैसे बढ़ गई?
सुहेली जी कहते हैं कि प्रोफेसर भी हैं, उसकी जानकारी नहीं रखती। रख, रख अरे सुनिए, एक कागज पर बढ़ा दीजिए,
साक्षरता दर कैसे बढ़ गई? 300 यूनिवर्सिटी का निर्माण कैसे हो गया? कागज कलम आप रखिए, हम बताते हैं आपको कि क्या-क्या शिक्षा में बढ़ोतरी हुई है।
वही तो कह रहा हूं, आंकड़ेबाजी, आंकड़े आंकड़े आंकड़ेबाजी के खेल मत करिए। मैं मैं भी तो आंकड़ा ही बोल रहा हूं। इकोनॉमिक ग्रोथ आपका घट गया, आंकड़ा ही बता रहा हूं। <clears throat> ये भारत सरकार के आंकड़े हैं।
इकोनॉमिक ग्रोथ, अच्छा, हमारा भारत पांचवें पायदान पर
आप बात करिए मोदी जी से, रक्षा का Budget क्यों घटाया?
लेकिन
पहुंच गया,
शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल कास्ट,
सरकार का यह दावा है कि वैश्विक
पांचवें पायदान पर
शेड्यूल,
अर्थव्यवस्था
पहुंचा
अरे सुनिए पैदा,
में कोरोना की
और विश्व
सुनिए,
महामारी से उबरने के बाद
में ये नजीर पेश करेगा।
ऐसे नहीं।
भारत देश अकेला देश है कि कोरोना से वो प्रभावित नहीं हुआ इसकी अर्थव्यवस्था।
भारत की अर्थव्यवस्था सबसे मजबूती से आगे बढ़ रही है। चलिए सुहेली जी, एक बार एक बार उर्मिला जी के पास भी चलते हैं। उर्मिला जी,
देखिए इकोनॉमिक ग्रोथ रेट जो था इनका,
नहीं नहीं, एक एक मिनट एक मिनट, मैं जो पूछ रहा हूं उसका जवाब दे।
जी प्रेमचंद्र जी, जी जी संक्षेप में।
नहीं नहीं, आर्थिक विकास की दर में कमी, शिक्षा Budget में कमी, शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब गरीबों के लिए जो स्कॉलरशिप आता है, जो उसका फंड एलोकेशन होता है उसमें कमी, आप मनरेगा में फंड टाइम पर नहीं रिलीज करते हैं। आप क्या बात कर रहे हैं? किस गरीब की बात कर रहे हैं कि आप उत्थान कर रहे हैं? ये आप ठगने के सिवा और कुछ नहीं कर रहे। मेरा वही पॉइंट है।
चलिए
आपने कहा था ना किसानों की आमदनी दुगुनी कर देंगे, हुआ? इस पर कुछ और बोला क्या? एमएसपी एमएसपी बढ़ गया क्या? बिल्कुल नहीं। तो झूठ क्यों बोल रहे हैं?
पूरे विश्व में, पूरे विश्व में इस कोरोना के तीन साल के मार के बाद पूरे विश्व में भारत ही एक ऐसा देश है जिसमें अर्थव्यवस्था पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा है।
इकतीस किसान रोज आत्महत्या क्यों कर रहा है? अरे बोले क्या विश्व की बात कर रहे हैं?
ये क्या है? अगर, अगर आज अर्थ,
शैली जी, उर्मिला जी की एक प्रतिक्रिया ले लेते हैं।
आंकड़ेबाजी में आंकड़ेबाजी में आम जनता को मत उलझाइए।
आप जवाब दे रहे हैं, वो सवाल पूछ रहे हैं, ये सिलसिला चलता रहेगा। उर्मिला जी, आप क्या कह रही थी?
देखिए इकोनॉमिक जो रेट है इनका, इकोनॉमिक ग्रोथ ग्रोथ रेट ये 3.7 मिलियन डॉलर है और अभी तक ये सिर्फ कह रहे हैं कि सात हो जाएगा, हो जाएगा, बढ़ाए नहीं। और एक से डेढ़ परसेंट लोगों का जो पर व्यक्ति इनकम है चौदह से लेके अभी तक बढ़ माने एक से डेढ़ परसेंट से ज़्यादा नहीं बढ़ा है, जो सच्चाई है। दूसरी बात है कि ये कहते थे देश के प्रधानमंत्री जी कि रुपया जो है डॉलर के मुकाबले क्यों जो है इसका घट रहा है, तो अब अभी जो है आप देखिए ना रुपया का जो है डॉलर के मुकाबले आपका रुपया भारत का कहाँ पर खड़ा है। और, और दूसरी बात यह है कि <clears throat> आप तीन करोड़ जो स्वयं सहायता समूह की महिला है उसको जोड़ करके उसी को दिखा करके आप बोलते हैं कि महिलाओं को जो है हम ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं, जबकि आपने कुछ नहीं किया। उन महिलाओं की अगर मौत हो जाती है तो आप उसके लिए क्या कर रहे हैं? अगर वो महिला को समय पर लोन नहीं मिलता है, कोई Budget नहीं है, किसी तरह का रोजगार नहीं है, अगर वह कुछ खुद से उत्पादन भी करते हैं तो उसके लिए मार्केट नहीं है, उसके लिए आप क्या करते हैं? सरकार को तो ये कहना चाहिए जो स्वयं सहायता समूह की तीन करोड़ महिला है वो जो भी चीज़ का उत्पादन करेगी उसका जो है सरकार ले लेगी, चाहे वह रेलवे में चला।
चलिए, तो दिलचस्प स्थिति है और खास तौर पर इस वजह से क्योंकि nirmala sitaraman के अंतरिम Budget भाषण में सीधा सीधा किसे क्या दिया जा रहा है ये नहीं बोला गया और इसके कारण विपक्ष को मौका मिला ये कहने के लिए कि सरकार ने इस Budget भाषण के दौरान सिर्फ अपनी पीठ थपथपाई, किसी के लिए Budget में कुछ नहीं है।
और दूसरी बात, एक मिनट के लिए।
तो विपक्ष के लिए बेहतर स्थिति यह है कि चुनाव से पहले इस तरह का अंतरिम Budget सरकार को चुनाव के दौरान नुकसान पहुंचा सकता है, तो विपक्ष इससे खुश हो सकती है। और सत्ता पक्ष का कहना है कि इस Budget में सुनहरे भारत के सुदृढ़ नींव को मजबूत किया गया है, जिसपे एक अमृत काल का स्वर्णिम इमारत भारत का तैयार होगा। तो ये सत्ता पक्ष के लिए भी खुश होने वाली बात है, लेकिन इसका फैसला तब होगा जब जनता के बीच चुनाव में जाने वाले होंगे सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों खेमे। देखना दिलचस्प होगा कि जनता क्या फैसला सुनाती है। सवाल हमारा लगातार जारी रहेगा। बहुत बहुत धन्यवाद प्रेमचंद्र मिश्रा जी, डॉक्टर उर्मिला ठाकुर जी और प्रोफेसर सुहेली मेहता जी इस चर्चा में शामिल होने के लिए, अपना महत्वपूर्ण समय देने के लिए। सवाल तो पूछेंगे मैं आज के लिए इतना ही, कल फिर एक और सवाल के साथ आपके सामने हाजिर होंगे कुछ और मेहमानों के साथ। बने रहिए kashish news के साथ।